अर्पिता के हाथ से आईस्क्रीम जमीन पर जा किरी पर ताजुब की बात ये है कि गौरव ने उसे कोई ग्यान नहीं दिया उल्टा हस कर बोला अरे तुम्हें तो आईस्क्रीम खानी भी नहीं आती मन ही मन अर्पिता गौरव की हसी पर मूँ सिकोडते हुए बोली आता तो मुझे वाटर प्यूरिफायर बेचना भी नहीं है पर मेरी जॉब लग गई न बकलोल कहीं का हसी जा रहा है गौरव ने उससे दुरंद दूसरा फ्लेवर पूछा अर्पिता ना कहते वे उठ गई और सीधे शब्दों में बोल पड़ी घर चलते हैं खाना भी बनाना है और फिर कल से नौकरी पर भी तो जाना है गौरव खुश होते वे बोला ये हुई ना बात यही फोकस आफिस वालों को दिखाना तो फुल स्पीड में आगे जाओगी अर्पिता ने सिर हिलाया और दोनों घर के लिए निकल पड़े घर आने के बाद कपड़ी चेंज करके गौरव जहां आराम से फोन चला रहा है वहीं अर्पिता यूट्यूब पर कोई नई कॉंटिनेंटल रेसिपी ढून रही है यूट्यूब में सर्च करते हुए वो खुद से बोलती है अब ललू लाल ने इतना कुछ किया है तो बीवी होने का फर्स तो निभाने ही पड़ेगा ना पर बाबाजी आपने बिना रच के जिंदगी में खेला रच आए एक बार होता नहीं दूसरा सर पे तलवार बनके लटक जाता है कसम से आलत भारतिय पूरुष क्रिकेट टीम की तरह हो गई है देश में खेलो विदेश में खेलो और तो और पैसो के लिए IPL भी खेलो पर रुकना नहीं है फाइनली अरपिता ने डिश रेडी की और खुद से बोली देखने में तो डिश पास्ता जैसे मालूम हो रही है खुश्पू भी ठीक ठाकी है बाकि स्वात की बात है तो वो संजीव कपूर उर्फ गौरव जी ही बताएंगे अरपिता ने बुलंद आवाज में गौरव को बाहर बुलाया कमरे में फोन चला रहा गौरव खीचते हुए बोला पूरी और कद्दू प्यास खिलाने के लिए कोई इतना जोर से कैसे बुला सकता है यार जैसे तैसे मरी लाश बनके वो डाइनिंग टेबल तक गया कुर्सी खीच के बे मन से बैठा तो सामने रोज की तरह कड़ाई कटोरा ये सब नहीं था कांटे वाला चमच और सिर्फ दो प्लेट्स समय आ चुका था नाजनी डश से परदा उठाने का अरपिता ने ढखकन खोला और जैसे ही गौरव की नजर वाइट सॉस पास्ता पर गई वो बिल्कुल हैरान रह गया सबसे पहले उसके मूँ से ना चाहते वे भी निकल गया ये सुनते ही अरपिता का पारा हाई हो गया और वो मन में बड़बडानी लगी साला आदे घंटे खाली यही समझने में लग गया कि कितना दूद, कितना चीज और कितना मेरदा डालें की कंसिस्टेंसी बनी रहे और इस आदमी को देखो तो कुछ भी बोले जा रहा है फिर भी हसते वे वो बोली घर पर ही बनाया है इस्पेशली तुम्हारे लिए शुरू करो गौरव की प्लेट में अर्पिता ने पास्ता परोसा स्मॉर पोर्शन एकदम फिरंगी स्टाई में गौरव ने जैसे ही उसे चखा उसे विश्वास नहीं हुआ कि अर्पिता ने इतना अच्छा पास्ता बनाया है आज बिना टूटा के पूरा खाना खत्म हो गया गौरव सीधा अर्पिता की ओर बढ़ा अर्पिता की धड़कनी तेज हो गई वो मन ही मन सोची आखिर ऐसा क्या मिलाया था पास्ता में जो ये आखिरी पास्ता मेरी तरफ बढ़ा चला आ रहा है गौरव उसकी एकदम करीब आ गया और धीरी से थैंक्स बोला और वापस बेडरूम की ओर चला गया अर्पिता ने माथे की शिकन दूर की और खिड़की के बाहर लगे बिलबोर्ट पर देखा जहां बड़े-बड़े शब्दों में लिखा था आपकी सपनों को हम करते हैं साकार जुझ लाते हुए आर्पिता बोली साकार नहीं बे तुम तो आकार बदल दिये हो कर क्या होगा इस बारे में सोच सोच कर अपनी रात काली करने की शुरुवात अपिता ने बेट्रूम की बत्ती बंद करकी की लगातर दो रात से परिशान अपिता ने जब गौरव की ओर देखा तो सिर्फ इतना ही उसके मूझ सी निकला अगले जनम मोहे गौरवी की जो राट जैसे तैसे गौरव के खर राटो और अर्पिता के करवट लेते-लेते पार हो गई आज दोनों पाव कपल की तरह एक साथ तयार हुए और इस बात पर भी राजी हो गए कि ब्रेक्फिस्स बाहर ही कर लेंगे अर्पिता को नहीं पता था कि नौकरी के ये सब फाइदे भी होंगे गौरफ काफी खुश था और वो ताफ से बोला विश्वास नहीं हो रहा है कि हम दोनों एक वरकिंग कपल है दो लोगों की सैलरी आएगी घर पर दुगना इड्मेस्मेंट होगा सुन कर ये अच्छा लग रहा है तुमको कैसा फील हो रहा है? आज तो तुम्हारा पहला दिन है ना? अरपिता ने उसकी ओर देखा और जोटी मुस्कान बिखिरते वे बोली थोड़ा सा नावस है पहली बार है ना? आज तक तो नौकरी कीये नहीं पर सैलरी का अच्छा एक्स्पीरियंस है गौरफ थोड़ा सोचते वे बोला आज वो कैसे? अरपिता अपनी चिर परिचित अंदाज में उसके कंधे पर मारते वे बोली वो बाबुजी बिजली विभाग में है ना? तो वो अपनी बिटिया के हाथ में ही सैलरी लाकर रखते थे पूरा राम बाग मोहला बाते करता था पर बाबुजी और हम उन्हीं के सामने रिक्षा पर लॉंग लता जोरते हुए निकल जाते वो अपनी बात पूरी करती उससे पहले ही गौरफ बीच में बोल पड़ता है चलो चलो तुम्हारी बनारस की राम कहानिया नहीं सुननी है मुझे भूक लग रही है और दोनों तुरंत घर से बाहर निकल गए नाश्ता खत्म करके वो करीब एक घंटे में आफिस के बाहर पहुँश गए रोज से पंद्रह मिनट लेट गौरव ने घड़ी देखी और एकदम से सौरी बोलने लगा मेरे चलते तुम्हें पहले दिन लेट हो गया देखो साड़े नौ हो गए है तुम्हारा अफिस तो नौ बज़े का है और पिता मन ही मन खुश थी क्योंकि रेडियो मस्ती का समय दस बजी से है उस हिसाब से वो आदा घंटा पहले ही आ गई थी पर अब कुछ तो रियाक्शन देना था ऐसे में उसने गौरव को शांत कराया और धीये से बोली शैतान का काम जल्दी का होता है हर अच्छा इंसान थोड़ा लेट होई जाता है फिर वो डॉक्टर हो, पुलिस हो या फिर दूद वाला गौरव को हसी नहीं आई पर फिर भी वो शांत हो गया और दोनू ही लिफ्ट में चले गए अरपिता का ओफिस साथवे फ्लोर पर था जबकि गौरव का ओफिस बारवे फ्लोर पर अरपिता ने गौरव को बाई कहा और सीधा अपने ओफिस की ओर बढ़ गई लिफ्ट उपर जाने वाली थी और अरपिता आराम से नीचे चली गई अरपिता दोड़ती हुई सीधा ओफिस से बाहर निकली और शॉटकट से अपने रेडियो मस्ती वाले ओफिस की बिल्डिंग में दाखिल हो गई क्या बाबजी ये तो सामने नंदी मतलब रित्विक खड़ा है रित्विक ने अपनी घड़ी देखी और फिर अरपिता को आज अरपिता टाइम पर ही नहीं बलकी समय से पाँच मिनिट पहले आ चुकी थी जहां अरपिता के चहरे पर ऐसी खुशी थी के मानो भारतिय रेलवे समय से पहले आ गई हो वहीं रित्विक ने सिर्फ और सिर्फ नौट किया और आगे बढ़ गया अरपिता सीधा अपनी स्टूडियो रूम में घुसी जहां आलोग पहले से उसका इंतजार कर रहा था आलोग बिना कुछ बोले सीधा अरपिता की ओर कूदा अरपिता टेंशन में पीछे हट गई और आलोग धम से कुर्सी पर जाकर रहा जहां आलोग दर्स से करहा रहा था वहीं आरपिता लोड़ पोट होकर हसते हुए बोली क्या हुआ भाई अजानुक से स्पाइडर मैन क्यों भन गए आलोग पसली रगड़ते हुए बोला यार अजीबो कल बिना बाद जार दिया और आज हाथ मिलाने के लिए कूदा तो हट गई मैने तुम्हारा बिगाड़ा क्या है अरपिता ने अपनी हसी रोकते हुए उसे अपना हाथ दिया और कुर्सी पर आराम से बिठाया थोड़ी ही देर में कॉलिंग का सिलसला शुरू हुआ पहले कॉलर का फोन आया अरपिता उर्फ कोयल ने अपने मस्त अंदास में जवाब दिया जी हाँ मैं कोयल बोल रहे हूँ आवाज से तो आप काफी यंग मालूम पढ़ती है दूसरी तरफ से लड़की ने तपाक से जवाब दिया जी मैं यंग ही हूँ सिर्फ उननीस साल की अरपिता ने उसकी आवाज की तारीफ की और फिर उससे उसका सवाल पूछा लड़की सवाल बताते वे बोली खोयल जी मेरा बॉइफरेंड मुझसे बहुत ज़ादा प्यार करता है पर मैं उससे उतना प्यार नहीं करती हूँ बताईए मैं क्या करूँ अरपिता सोच में पढ़ गई और फिर बोली तुम्हारा बॉइफरेंड तुमसे कितना प्यार करता है कोई आइडिया बढकी टेंशन में आ गई जी बहुत जादा करता है हमेशा हाथ फेलागर बोलता है मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ पर तुम उससे कितना करती हो इसका जवाब मैं कभी नहीं दे पाती हूँ क्योंकि मैं प्यार तो करती हूँ पर उतना ने करती और पिता ने थोड़ा सोचा और फिर बोली तो तुम्हें ही रांजा लैला मजनु वाले सच्चे प्यार जैसी फीलिंग नहीं आती अपने बॉइफरेंट को लेकर राइट दूसरी तरफ से वो लड़की चिलाते वे बोली जी हाँ जी हाँ बिलकुल यही बात वो लाखों में एक नहीं है और पिता हसते वे बोली तो लाखों लोग उसे मिलो और देखो तुम्हें कोई ना कोई पसंद आई चाहेगा बाकी बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है लड़की ने बिना जवाब दिये फोन डिसकनेक्ट कर दिया सारे लोग जिन्होंने वो कॉल सुनी एकदम से हस पड़े आजकल के बच्ची बिना पेट से निकलेने की प्यार ढूनना शुरू वहीं गौरव को बॉस ने अपने क्याबिन में बुलाया दोनों की बीच काफी देर तक किसी बात पर चर्चा हुई गौरव जैसे ही बाहर निकला एचार ने उसकी तरफ मुस्कुरा की देखा गौरव की चहरे पर भी एक खुशी थी क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस इस क्वाटर में भी काफी अच्छी रही उसने घड़ी देखी तभी निरंजर ने उसे कंधे से धक्का मारते वे कहा लंच करने चले बॉस के गुड बॉई गौरव की हसी चूट गई और दोनों कैंटीन की तरफ निकल गए कैंटीन की ओर जाते वक्त गौरव को याद आया अरपिता को भी बुला लेता उसने तुरंट अरपिता को कॉल किया यहां अरपिता फोन साइलेंट पर रखकर आराम से अपने नए आफिस के दोस्तों के साथ बैठी थी आलोक ने पूछा टिफिन का है तुम्हारा अरपिता ने कहा नहीं लाई आलोक चलाते हुए सबको एखटा करते वे बोला सुनो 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 कोयल जी अपनी टिफिन नाना भूल गई है मेरा मतलब नहीं लाई है तो ये दूसरों की टिफिन से नहीं खा सकती है क्योंकि इन्हें अच्छा नहीं लगेगा अब कोई इन्हें बताओ कि कोई अपनी खुद की टिफिन आलोक ने रितु की टिफिन में से सारी कचोड़ी उठाई और मुँ में भरते वे बोला कभी भी कोई भी अपनी टिफिन ने खा पता भाई सब जोर जोर से टेबल पीट पीट कर ठाका मार के हसने लगे गौरव की तेरा मेस्ट कॉल्स वो जड़ से बाहर भागी उसने तुरंथ फोन मिलाया फोन लगाते ही वो बोली अरे फोन साइलेंट पर था इसलिए नहीं उठा पाई ट्रेनिंग चल रहे है न गौरव चौकते वे बोला कौन ले रहे ट्रेनिंग नाम बताओ अर्पिता अपनी ही बात में फसने वाली थी उसने बिना सोचे समझे बोल दिया आलोक आलोक नाम है उसका गौरव ने फोन पर ही किसी को आवास लगाई समर तुम लोगों की टीम में आलोक नाम का कोई नया ट्रेनर हायर हुआ है क्या अर्पिता ने उंगली दाज से दबाई और फोन पर ही बोली भरोसा ने ये क्या जो क्रॉस शिक कर रहे हो रखो फोन मुझे काम ही नहीं करना ऐसे गौरव ने तुरंथ ही अर्पिता को शांत कराया और उससे आराम से बोला अरे मैंने कॉल खाने के लिए किया था मुझे लगा कॉमन कैंटीन में साथ लंच कर लेते हैं तुम कहाओ आजाओ अपने पेट पर हाथ रखकर छोटी सी डखार मारते वे अर्पिता गौरव से बोली मेरा वृत है गुरुवार का गौरव ने थोड़ा सोचा और फिर बोला पर सुभा तो तुमने एटली खाई थी फिर अभी व्रत कैसा अर्पिता एक बार फिर फसी उसने बाद घुमाते हुए कहा वो मम्मी का फोन आया था उन्होंने कहा कि अगर अंजानी में खालिया तो भगवान माफ कर देता है पर अब जान बूच के थोड़ी ना खाऊंगी गौरव हसा और फिर बोला अच्छा अच्छा ठीक है आज़ो फलार भी मिलता है तुम फ्रूट चाट खा ले न अब जन्दी से आज़ो अब तो अर्पिता को जाना ही था जैसे तैसे दोड़ते भागते वो कैंटीन पहुची नजर घुमाई तो देखा गौरव अपने आफिस के दोस्त निरंजन को समोसा खिला रहा है अर्पिता मू बनाते वे बोली लड़की को समोसा खिला रहा है वो भी मीथी चट्मी में डुबा के और मैं बोल दू कि पानी का ग्लास पास कर दो तो बिजली दोड़ जाती है सारे मर्टनों कमी नहीं होते हैं अर्पिता उसके पास गई और सीधा सामने टेबल पर बैठ गई अर्पिता ने खाली टेबल देखी तो बिना कुछ सोचे समझे बोली क्या है कम से कम फ्रूट चाट लेकर ही रगदी होती गौरव के हाथ से समूसा छूट कर चटनी में गिर गया जिसका जीटा निरंजन की सफेड शर्ट पर गया अर्पिता वहाँ से घुस्से में उठी और अपना फ्रूट चाट लेकर अपने ऑफिस की और जाने से पहले गौरव से सरकास्टिकली बोली थैंक्स बुलाने के लिए गौरव का मूँ छोटा सा होकर रह गया उसने निरंजन को देखा तो वो भी अपनी शर्ट पर लगे दांक की वजह से घुस्से में गौरव को देख रहा था अब अर्पिता स्टूडियो में थी और अगले कॉलर का फोन आया अगला कॉलर थोड़ा परेशान जान पड़ रहा था उसने सीधा मुद्दे की बात की कोयल जी मेरी तकलीफ यह है कि मैं काम बड़े दिल से करना चाहता हूं जी और वो मुझे मिल गया है पर एक और काम है जो मेरी चाहने वाले ने मेरी मदद के लिए ढूड़ा है और वो चाहता है कि मैं वो करूँ पताईये ना मैं क्या करूँ अर्पिता ने थोड़ा सोचा और फिर जब सवाल को तोड़ना शुरू किया तो उसे लगा कि ये सवाल तो उसका भी है जिसका जवाब वो भी तलाश रही है उसने तपाक से कॉलर से पुछा आपको कौन सा काम पसंद है दूसी तरफ से आवास आई अफकॉस जिसमें मेरा दिल लगता है और मन भी पर मेरे चाहने वाले का क्या अरपिता ने लंबी सास ली और फिर से बोली चाहने वाला अगर तुम्हें सच में चाहता है न तो उसे सब कुछ बता दो वो जरूर समझेगा अगर समझ गया तो गंगा पार और अगर नहीं समझा तो तुम वो तो करी रहो जो तुम्हें पसंद है कॉलर ने एक लंबी सास भरी और थैंक्यू बोलकर उसने कॉल डिसकनेक्ट कर दिया कोयल उर्फ अरपिता को भी समझ आ गया कि आज उसे भी आर्या पार करना ही होगा ऐसी नहीं चलेका ओफिस का काम खत्म कर अरपिता बाहर आई उसने गौरव को कॉल लगाया पर कोई जवाब नहीं आया थोड़ी ही देर बाद गौरव का मेसेज आता है ओफिस के बाहर कैप खड़ी है उसमें जाओ अरपिता को थोड़ा अजीब लगा आय तो अपनी गाड़ी से थे ये क्या नया माजरा है भाई वो क्याप के पास गई और दर्वासा खुला तो गौरव उसमें नहीं था उसने तुरंत गौरव को कॉल किया हलो क्या हुआ तुम कहाओ गौरव ने सीधे शब्दों में जवाद दिया मैं घर आ गया हूँ तुम भी आ जाओ वोटी भी भेजाए बता दो उसे अर पिता एकदम से उखड गई पर अब फाइदा तो था नहीं तो वो शांती से गाड़ी में बैठ कर करीब सवा घंटे बाद घर पहुँची उसने रास्ती में तैय कर लिया कि वो सब कुछ सच सच बता देगी बहुत हो गया वो सीधा घर में खुसी और बैग रखकर कमरे में पहुँची कमरे के लाइट्स आफ थी वो उन्हें आन कर दी उससे पहले ही गौरव ने मना कर दिया अर पिता को ये सब अजीब लग रहा था वो यहीं सोच रही थी कि गौरव पर गुस्सा करे या फिर अपने दिल की बात कहे उसने तुरंट कहा मुझे तुम्हें कुछ बताना है गौरव उसकी और पल्टा और धीवी से बोला मुझे भी पर तुम पहले बता सकती हो अरपिता ने बिना समय जाय किये कहा मैं वो वाटर प्यूरी फैर नहीं बेचूंगी मैंने मना कर दिया है क्योंकि मुझे वो कुछ बोलती उससे पहले ही गौरव उठा और उसके पास आकर बोला एक बात कही थी बोल दिया अब मेरी बारी है अरपिता ने उसको काटा और बोली अरे पर सुनो तो अच्छी बात है मुझे जॉब से निकाल दिया है गौट डामेट चिलाते हुए गौरव बोला और धम से अपने बिस्तर पर बैठ किया अरपिता मन में ही बोली बाबा जी अब फिर से एक नहीं नौटं की अब क्या करेगी अरपिता गौरव से छिपकर कैसे करेगी अपनी सीक्रिट जॉब आगे जानने के लिए सुनते रहिए कोयल मलहूतरा की सीक्रिट लाइफ